शारदीय नवरात्र की शुरुआत 26 सितंबर 2022 से होगी। navratri में मां दुर्गा के नौ रूपों की पूजा में रंगों का विशेष महत्व है। आइए जानते हैं navratri में नौ देवियों के प्रिय नौ रंग। मां दुर्गा का सबसे प्रिय लाल है, लेकिन इसके अतिरिक्त रंग भी हैं जिनका प्रयोग navratri में किया जाता है। navratri के पहले दिन 26 सितंबर 2022 यानी कि सोमवार को मां शैलपुत्री की पूजा की जाएगी। सोमवार को सफ़ेद रंग अति शुभ माना जाता है। मां शैलपुत्री को सफ़ेद रंग बहुत प्रिय है। श्वेत रंग शुद्धता और शांति का प्रतीक है। इसे धारण करने से आत्मविश्वास में वृद्धि होती है। शारदीय नवरात्रि के दूसरे दिन 27 सितंबर 2022 मंगलवार को मां ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाएगी। इस दिन लाल रंग का उपयोग करना शुभ माना गया है। लाल रंग साहस, पराक्रम और प्रेम का प्रतीक है। शारदीय नवरात्रि का तीसरा दिन मां चंद्रघंटा को समर्पित है। 28 सितंबर 2022 बुधवार को मां चंद्रघंटा की आराधना में नारंगी रंग के वस्त्र धारण करें। नारंगी रंग से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। navratri का चौथा दिन 29 सितंबर 2022 गुरुवार को मां कूष्मांडा की पूजा होगी। इस दिन पीला रंग अति शुभ माना गया है। पीला रंग उमंग का प्रतीक है। शारदीय नवरात्रि में पांचवा दिन 30 सितंबर 2022 शुक्रवार को मां स्कंदमाता की उपासना करें। पांचवें दिन हरे रंग का प्रयोग करने से ऊर्जावान रहने में मदद मिलेगी। हरा रंग कुछ नया करने के लिए प्रेरित करता है। 1 अक्टूबर 2022 शनिवार यानी छठे दिन मां कात्यायनी की पूजा होगी। माता कात्यायनी की आराधना में ग्रे या स्लेटी रंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। navratri में ग्रे यानी स्लेटी रंग बुराइयों को नष्ट करने वाला माना गया है। शारदीय नवरात्रि का सातवां दिन मां कालरात्रि को समर्पित है। 2 अक्टूबर 2022 रविवार मां काली की पूजा में नीले रंग का उपयोग शुभ माना गया है। नीला रंग निडरता को दर्शाता है। navratri के आठवें दिन 3 अक्टूबर 2022 सोमवार को महाअष्टमी पर मां महागौरी की पूजा होती है। मां महागौरी को जामुनी रंग प्रिय है। इस दिन कन्या पूजन का विधान है। शारदीय नवरात्रि का आखिरी दिन 4 अक्टूबर 2022 को मां सिद्धिदात्री की उपासना होगी। सिद्धिदात्री देवी को ज्ञान प्रदान करने वाली देवी माना जाता है। इस दिन गुलाबी रंग का प्रयोग करें। गुलाबी रंग प्रेम और नारीत्व का मानक है। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। जय माता दी।